नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। uttar pradesh और छह अन्य राज्यों में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव और सामुदायिक मुद्दे सात नवंबर को होने वाली भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के एजेंडे में सबसे ऊपर होंगे। पार्टी नेताओं ने शुक्रवार को ये जानकारी दी। Jp nadda के पार्टी अध्यक्ष का पदभार संभालने के बाद bjp की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की ये बैठक पहली होगी। bjp ने अपनी सभी राज्य इकाइयों को भेजे पत्र में कहा है कि कोविड 19 प्रोटोकॉल्स के मद्देनजर सभी प्रदेश अध्यक्ष, राज्य महासचिव और उस संबंधित राज्य के राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य अपने अपने राज्य पार्टी कार्यालयों से डिजिटल रूप से बैठक में भाग लेंगे। राष्ट्रीय पदाधिकारी, केंद्रीय मंत्री और दिल्ली के नेता जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य हैं वो सात नवंबर को यहां एनडीएमसी कन्वेंशन सेंटर में प्रत्यक्ष रूप से बैठक में भाग लेंगे। इसमें यह भी कहा गया है कि एजेंडे में आगामी विधानसभा चुनावों और अन्य सामयिक मुद्दों पर चर्चा होगी। सात राज्यों के विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस में प्रस्तावित हैं। पांच राज्यों uttar pradesh, Uttarakhand, पंजाब, गोवा और मणिपुर में अगले साल की शुरुआत में चुनाव होंगे, जबकि हिमाचल प्रदेश और गुजरात में चुनाव साल के अंत में हो सकते हैं। पंजाब को छोड़कर इन सभी राज्यों में bjp सत्ता में है। एक दिवसीय राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक नड्डा के अध्यक्षीय भाषण से शुरू होगी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समापन भाषण के साथ समाप्त हो जाएगी। यानी कि bjp पूरी तरह से तैयार है चुनावों पर रणनीति बनाने के लिए। दो हज़ार बाईस में पांच विधानसभा चुनावों होने हैं पांच राज्यों में और इस साल की शुरुआत में होंगे, जिसमें uttar pradesh पर सबसे ज्यादा bjp की नजर बनी हुई है और पंजाब को छोड़कर तमाम जो राज्य हैं उनमें bjp सत्ता में है। वहीं गुजरात और तमाम ऐसे राज्य हैं जिनमें अंत में चुनाव हो सकते हैं। यानी कि ये कहा जा सकता है कि bjp अभी से ही तैयारी कर रही है, क्योंकि समय नहीं है और bjp नहीं चाहती कि किसी भी राज्य में उसे कोई भी नुकसान हो। तो यूपी चुनाव को लेकर bjp की रणनीति पूरी तरह से तैयार है। यूपी के अलावा तमाम और राज्य जहां-जहां पर चुनाव होने हैं उसको लेकर भी bjp की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की पहली बैठक हो सकती है।